नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। संविदा पर नियुक्त महिला कर्मियों को मिलेगा 180 दिन का मातृत्व अवकाश, संकल्प जारी। झारखंड राज्य में कर्मियों की तर्ज पर संविदा के आधार पर नियुक्त एवं कार्यरत महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश की सुविधा दी जाएगी। वित्त विभाग ने इस संबंध में संकल्प जारी कर दिया है। वित्त विभाग के संकल्प के बाद अन्य विभागों की ओर से निर्देश जारी किए जा रहे हैं। इसी आलोक में ग्रामीण विकास विभाग ने झारखंड के सभी मनरेगा अंतर्गत संविदा पर कार्यरत महिला क्षेत्रीय कर्मियों को मातृत्व अवकाश की सुविधा अनुमान्य करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। इस संबंध में मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने सभी उपायुक्त व उप विकास आयुक्त को पत्र लिखा है और नियमानुसार मनरेगा के अंतर्गत कार्यरत महिला क्षेत्रीय कर्मियों को 180 दिन का मातृत्व अवकाश देने का निर्देश दिया है। गिरिडीह में चिकित्सक की लापरवाही से नसबंदी का ऑपरेशन कराने पहुंची महिला की मौत, अस्पताल में हो हंगामा। गिरिडीह जिले के बगोदर थाना क्षेत्र के जरमुन्ने पूर्वी पंचायत के हरिजन टोला की महिला प्रियंका देवी नसबंदी का ऑपरेशन कराने के लिए शुक्रवार की शाम बगोदर अस्पताल पहुंची थी, जहां ऑपरेशन के बाद देर रात उसकी मौत हो गई। इधर महिला की मौत के बाद लोगों में आक्रोश है। वहीं घटना के बाद अस्पताल परिसर से चिकित्सक और स्वास्थ्यकर्मी फरार हो गए। इस बाबत मृतका के पति अजय दास ने बताया कि पत्नी को नसबंदी को लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र शुक्रवार की शाम चार बजे पहुंचे थे। मौजूद डॉक्टर धीरज कुमार के द्वारा छह बजे ऑपरेशन कराया गया। इस दौरान पत्नी को दस बजे दर्द शुरू हो गया। जब पत्नी को दर्द शुरू हुआ तो उस वक्त अस्पताल में कोई चिकित्सक मौजूद नहीं थे, जिसे लेकर महिला की सुध नहीं ली गई और देर रात महिला की बारह बजे मौत हो गई। महिला के पति ने बताया कि पत्नी का ऑपरेशन डॉक्टर धीरज कुमार के द्वारा किया गया था। परिजनों ने महिला की मौत पर चिकित्सक पर लापरवाही का आरोप लगाया है और इस घटना के बाद ग्रामीणों में भी आक्रोश है। शराब व्यापारी योगेंद्र तिवारी पहुंचे ईडी ऑफिस। ईडी के समन पर योगेंद्र तिवारी दोपहर करीब बारह बजकर पच्चीस मिनट पर ईडी दफ्तर पहुंचे। योगेंद्र तिवारी ने अपना सिर तौलिए से और मुंह मास्क से ढक रखा था। वहीं योगेंद्र तिवारी के साथ तीन बैग लिए एक अन्य शख्स भी ईडी ऑफिस पहुंचे, हालांकि सामान पहुंचाने आया था। सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली में पारा शिक्षकों को 50 प्रतिशत आरक्षण दिए जाने का मामला पहुंचा हाईकोर्ट, राज्य सरकार व जेएसएससी की नोटिस जारी। सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली में पारा शिक्षकों को 50 प्रतिशत आरक्षण दिए जाने को झारखंड हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। मामले को लेकर दायर बीआरपी एवं सीआरपी बहादुर महतो व अन्य की याचिका की सुनवाई करते हुए झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य सरकार एवं झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। मामले की सुनवाई हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में हुई है। अगली सुनवाई इकतीस अगस्त को होगी। मामले में जेएसएससी को भी प्रतिवादी बनाया गया है। प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता अमित कुमार तिवारी ने पैरवी की। उनकी ओर से कोर्ट को बताया गया कि सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2022 में संविदा पर शिक्षा विभाग में कार्यरत कर्मियों को 50 प्रतिशत आरक्षण की सुविधा दी गई थी। बाद में संविदा कर्मियों को आरक्षण समाप्त कर दिया गया और नियमावली को संशोधित किया गया। राज्य सरकार ने संशोधित सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2023 बनाई है, जिसके तहत अब केवल पारा शिक्षकों को ही सहायक आचार्य नियुक्ति में 50 प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान है। शिक्षा विभाग में कार्यरत संविदा कर्मियों को भी आरक्षण मिलना चाहिए था। आय से अधिक संपत्ति की कर रही है जांच। जांच के घेरे में रघुवर समेत पांच पूर्व मंत्री। एसीबी मैनहर्ट पर भी खुलेगी फाइल। एसीबी राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास समेत उनके शासनकाल के पांच पूर्व मंत्रियों की संपत्ति के मामले में जांच शुरू कर दी गई है। इसके लिए एसीबी ने प्रीलिमिनरी इंक्वायरी दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। मैनहर्ट घोटाले में एसीबी को पूर्व सीएम के खिलाफ अभियोजन की स्वीकृति मिल सकती है। निगरानी सचिव ने एसीबी द्वारा मांगी गई अभियोजन स्वीकृति की फाइल अपने पास मंगा ली है। तीन माह पहले एसीबी ने निगरानी व विधि विभाग से रघुवर दास पर लगे आरोपों पर मंतव्य मांगा था। एक तरफ रघुवर दास पर कार्रवाई की तैयारी है तो दूसरी तरफ भाजपा के पूर्व पांच मंत्रियों के खिलाफ एसीबी मुख्यालय स्तर से एक टीम का गठन कर लिया गया है। एसीबी ने मामला दर्ज किया है। इन पांच मंत्रियों में रणधीर सिंह, अमर कुमार बाउरी, नीलकंठ सिंह मुंडा, नीरा यादव और लुइस मरांडी हैं, जिनके खिलाफ एसीबी जांच कर रही है। एसीबी ने यह कार्रवाई राज्य सरकार के निर्देश पर की है। एसीबी जल्द ही पूर्व मंत्रियों की संपत्ति के संबंध में साक्ष्य एकत्रित करने के लिए उन्हें नोटिस भेजकर पूछताछ के लिए बुलाने की तैयारी में है। अभी इकतीस अगस्त तक झारखंड में बारिश की संभावना। मौसम विभाग ने आज भी जताई बारिश की संभावना। इन इलाकों में जारी किया येलो अलर्ट। राज्य के कई शहरों में सड़कों पर पानी भरा है। वजह है राज्य में एक बार फिर मानसून का सक्रिय होना। शुक्रवार को भी दिन भर आसमान में बादल छाए रहे। राज्य के कई हिस्सों में बारिश हुई। झारखंड में एक जून से 25 अगस्त के बीच सामान्य से 34 प्रतिशत कम बारिश हुई है। जमशेदपुर सहित राज्य के कई हिस्सों में बारिश हुई। रात साढ़े आठ बजे तक शहर में 20.4 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। सबसे अधिक 106.2 मिलीमीटर बारिश दुमका के शिकारीपाड़ा में दर्ज किया गया है। इन इलाकों में बारिश की संभावना। राज्य में अभी और बरसात होगी। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के कई हिस्सों में अभी रुक रुक कर बारिश होगी। राज्य में राजधानी रांची के साथ साथ संताल का इलाका, बोकारो, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा सहित राज्य के कई हिस्सों में बारिश की संभावना है। बारिश के अनुपात में कमी होने की वजह से तापमान में बढ़ोतरी हुई है। कुछ स्थानों पर इस दौरान गर्जन के साथ बारिश और वज्रपात की भी चेतावनी दर्ज की गई है।
हजारीबाग में वाहन का टायर फटा, बाल बाल बची चिकित्सक। रांची पटना मार्ग पर इचाक थाना क्षेत्र के नेशनल पार्क घाटी में पद्मा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थापित चिकित्सक डॉक्टर नैन्सी प्रिया की चारपहिया वाहन का टायर फटने से गाड़ी असंतुलित होकर सड़क के किनारे टकरा गई। इस घटना में डॉक्टर नैन्सी प्रिया बाल बाल बच गई। एसआई धनंजय कुमार ने बताया कि चिकित्सक नैन्सी प्रिया पद्मा से हजारीबाग जा रही थी। इसी दौरान वाहन का टायर फट गया, जिससे वाहन असंतुलित होकर सड़क के किनारे टकरा गई। घटना में चिकित्सक एवं चालक सकुशल है। लोहरदगा व गुमला के दो गांव के लोगों से पीएम करेंगे संवाद, पूरे देश को सुनाएंगे इनकी आत्मनिर्भरता की कहानी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 27 अगस्त को मन की बात कार्यक्रम में लोहरदगा जिले के सुदूरवर्ती जंगली और पहाड़ी क्षेत्र कुडू प्रखंड के मसियातू तथा गुमला के मुरकुंडा पंचायत के एग्री स्मार्ट विलेज कोंटेसेरा के ग्रामीणों से संवाद करेंगे। लोहरदगा का मसियातू बांस की कारीगरी के लिए प्रसिद्ध है, तो गुमला का कोंटेसेरा जैविक खेती के लिए जाना जाता है। प्रधानमंत्री इन गांव के लोगों की आत्मनिर्भरता की कहानी पूरे देश को बताएंगे। सांसद सुदर्शन भगत ने हर्ष व्यक्त करते हुए ग्रामीणों को बधाई दी। लोहरदगा जिला मुख्यालय से लगभग 22 किलोमीटर दूर मसियातू गांव जंगलों और पहाड़ों से घिरा हुआ है। यह गांव हाथियों के आतंक का भी दर्द झेलता है। इसके अलावा इस गांव के लोगों ने नक्सलियों का भी खौफ देखा है। खुशखबरी, 2004 से पूर्व के सभी विज्ञापनों पर नियुक्त कर्मचारी भी पुरानी पेंशन के दायरे में, आदेश जारी। झारखंड सरकार ने राज्य कर्मियों को फिर से तोहफा दिया है। पुरानी पेंशन के लिए लागू नियम में आ रही विसंगतियों को भी दूर कर दिया है। वित्त विभाग के प्रस्ताव पर सरकार की मंजूरी भी मिल गई है और आदेश भी जारी कर दिया गया है। इसके तहत अब राज्य में साल 2004 के दिसंबर के पूर्व सभी विज्ञापनों पर नियुक्त कर्मचारी पुरानी पेंशन के दायरे में आ गए हैं। ये ऐसे कर्मचारी हैं जो 2004 के दिसंबर के पूर्व जारी विज्ञापन के जरिए नियुक्त किए गए थे, पर इनका योगदान 2004 के दिसंबर के बाद शुरू हुआ था, यानी इनके लिए भी पुरानी पेंशन लागू कर दी गई है। पूर्व में विभाग के संकल्प संख्या 126 के तहत इसे लागू किया गया था, परंतु उसमें यह शर्त जोड़ा गया था कि राज्य में नई पेंशन योजना लागू होने से पूर्व संबंधित कर्मियों की नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण होनी चाहिए। राज्य सरकार ने पिछले नई कैबिनेट में यह निर्णय लिया है कि झारखंड में नई पेंशन योजना लागू होने अर्थात 1 दिसंबर 2004 से पूर्व के किसी भी विज्ञापन पर बाद में योगदान करने वाले सभी कर्मचारी पुरानी पेंशन के दायरे में आएंगे। झारखंड एटीएस को मिली बड़ी सफलता, पुलिस ने जेजेएमपी उग्रवादी संगठन के एक सदस्य को दबोचा।
बड़ी खबर राजधानी रांची से, जहां झारखंड पुलिस की आतंकवाद निरोधी दस्ता ने बिल्डर से लेवी वसूलने वाले जेजेएमपी उग्रवादी संगठन के एक सहयोगी को पुंदांग इलाके से गिरफ्तार कर लिया है। पुंदांग के रहने वाले बिल्डर से उग्रवादी ने 30 लाख रुपए की रंगदारी मांगी थी। बताया जा रहा है कि बिल्डर से रंगदारी मांगने वाले उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के उग्रवादी अर्जुन लोहरा के सहयोगी देवसागर खलको को एटीएस की टीम ने अरेस्ट कर लिया है। उग्रवादी देवसागर रांची के मांडर थाना क्षेत्र के कंजिया का रहने वाला है। उसकी गिरफ्तारी रांची के पुंदांग इलाके से हुई है। उग्रवादी देवसागर पूछताछ में पुलिस के सामने स्वीकारा है कि वह जेजेएमपी संगठन के अर्जुन लोहरा के कहने पर पुंदांग के बिल्डर से रंगदारी वसूलने आया था। एटीएस की टीम ने गुप्त सूचना पर उसकी घेराबंदी कर उसे दबोच लिया। उसके पास से एटीएस ने एक बाइक और मोबाइल भी जब्त किया है। धनबाद तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार को मारी टक्कर, हुई मौत। जिले के गोविंदपुर थाना क्षेत्र के नेशनल हाईवे टू पर शुक्रवार की देर रात ट्रक की चपेट में आने से बाइक सवार युवक की मौत हो गई। युवक की पहचान सबलपुर निवासी राजन महतो 21 वर्षीय पुत्र टीकाराम महतो है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि युवक बाइक से घर लौट रहा था। इसी दौरान कालाडीह मोड़ के समीप तेज रफ्तार ट्रक ने टक्कर मार दिया, जिसमें वह बुरी तरह से घायल हो गया। इसके बाद स्थानीय लोगों की मदद से उसे शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज अस्पताल ले जाने के दौरान उसने दम तोड़ दिया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए धनबाद भेज दिया है। एशियन गेम्स के लिए भारतीय दल घोषित, झारखंड की फ्लोरेंस बारला भी शामिल। खेल मंत्रालय ने 23 सितंबर से शुरू होने वाले हांगझोउ एशियाई खेलों में हिस्सा लेने के लिए शुक्रवार को रिकॉर्ड 634 भारतीय खिलाड़ियों को मंजूरी दी। पिछले 2008 जकार्ता एशियाई में भारत के 572 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था। भारतीय टीम में झारखंड फ्लोरेंस बारला का भी चयन किया गया है। फ्लोरेंस को चार गुणे चार सौ मीटर महिला रिले टीम में शामिल किया गया है। रिले टीम में फ्लोरेंस के अलावा सोनिया वैश्य, सुभा वेंकटेशन और ऐश्वर्या कैलाश मिश्रा शामिल हैं। भारतीय ओलंपिक संघ ने इस महाद्वीपीय टूर्नामेंट के लिए 850 खिलाड़ियों के नाम की सिफारिश की थी। ट्रैक एवं फील्ड स्पर्धा का पैंसठ खिलाड़ियों का दल सबसे बड़ा है, जिसमें 34 पुरुष और 31 महिलाएं शामिल हैं। एशियाई खेलों की 38 स्पर्धाओं के लिए खिलाड़ियों को चुना गया है, जिसमें कुल 44 फुटबॉलर, 22 पुरुष और 22 महिलाएं शामिल हैं। हॉकी का दल तीसरे नंबर पर है, जिसमें 36 खिलाड़ी शामिल हैं। हैदराबाद रक्सौल स्पेशल ट्रेन की समय को मिला अवधि विस्तार, धनबाद रांची के यात्रियों को लाभ। हैदराबाद रक्सौल सिकंदराबाद स्पेशल ट्रेन की परिचालन में अवधि विस्तार किया गया है। इस संबंध में रेलवे बोर्ड की ओर से सूचना जारी कर दी गई है। रांची रेल मंडल की ओर से जानकारी दी गई है कि यात्रियों की सुविधा को देखते हुए ट्रेन के परिचालन की अवधि को विस्तार किया गया है। ट्रेन संख्या शून्य सात शून्य पाँच एक हैदराबाद रक्सौल स्पेशल ट्रेन का परिचालन 2 सितंबर से 30 सितंबर तक किया जाएगा।
ट्रेन संख्या शून्य सात शून्य पाँच दो रक्सौल सिकंदराबाद स्पेशल ट्रेन की यात्रा 5 सितंबर से 3 अक्टूबर तक परिचालन होगा। बता दें कि ट्रेन दरभंगा और बरौनी से होते हुए धनबाद और रांची से गुजरती है। ऐसे में धनबाद और रांची के यात्रियों को ट्रेन का परिचालन बढ़ने से लाभ होगा। धनबाद के सिनीडीह में तिरसठ पीएम आवास का काम अधूरा, राशि की हो गई निकासी, लाभुकों ने साधी चुप्पी। प्रखंड की सिनीडीह पंचायत में अंचल कार्यालय द्वारा आवंटित तिरसठ भूमिहीन लाभुकों को पीएम आवास योजना का लाभ तीन वर्षों के बाद भी नहीं मिल सका है। भूमि एवं राशि आवंटन के बावजूद काम पूर्ण नहीं हुआ, पूरी राशि की निकासी हो गई है। एक साथ आधे अधूरे आवास का निर्माण कराकर छोड़ दिया गया है। इस मामले में लाभुक कुछ भी बोलने से कतरा रहे हैं। इन तीन वर्षों में प्रखंड कार्यालय द्वारा आवंटित पीएम आवास योजना की तिरसठ घरों का दीवार खड़ी कर आधे अधूरे स्थिति में छोड़ दिया गया है। इन आवासों में न ही प्लास्टर किया गया, न ही खिड़की दरवाजा लगाया गया। किसी में छत की ढलाई हुई है तो कुछ में एस्बेस्टर का छत लगा है। बागमारा के कनीय अभियंता मोनू पांडे ने बताया बागमारा के कनीय अभियंता मोनू पांडे ने बताया कि जो भूमि अंचल कार्यालय द्वारा आवंटित की गई है उस पर निर्माण नहीं हुआ है, साथ ही नियम के खिलाफ कार्य किया गया है। जेएसएससी शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया पहुंचा हाईकोर्ट, बीआरपी एवं सीआरपी ने दायर की याचिका, कोर्ट ने राज्य सरकार और कमीशन से मांगा जवाब। झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से राज्य में छब्बीस हजार सहायक आचार्यों की नियुक्ति का मामला अब हाईकोर्ट पहुंच गया है। इस नियुक्ति प्रक्रिया में केवल पारा शिक्षकों को ही नहीं बल्कि शिक्षा विभाग में कार्यरत अन्य संविदा कर्मियों को भी आरक्षण देने की मांग को लेकर बीआरपी सीआरपी की ओर से याचिका दायर की गई है। ये याचिका बहादुर महतो व अन्य की ओर से दायर की गई है। इस मामले की आज सुनवाई हुई। सुनवाई चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में हुई है, जहां कोर्ट ने सुनवाई करने के बाद राज्य सरकार एवं झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किया है। नोटिस जारी करते हुए दोनों को पाँच दिन में जवाब दाखिल करने को कहा गया है। हाईकोर्ट की ओर से नोटिस जारी करने के बाद सुनवाई की अगली तारीख निर्धारित कर दी गई है। अब अगली सुनवाई इकतीस अगस्त को की जाएगी। अवैध खनन घोटाला मामले में आरोपी दाहू यादव का भाई सुनील यादव गिरफ्तार। साहिबगंज में हुए एक हजार करोड़ के अवैध खनन घोटाले में ईडी के आरोपी दाहू यादव के भाई और साहिबगंज जिला परिषद उपाध्यक्ष सुनील यादव को बीती रात साहिबगंज पुलिस ने उसके भट्टा स्थित आवास से गिरफ्तार किया है। बता दें कि दाहू यादव और उसके भाई सुनील यादव ईडी के फरार आरोपी थे, जिनकी गिरफ्तारी के लिए कई बार प्रयास किया गया था, लेकिन हर बार ये लोग पुलिस को चकमा देने में सफल रहे। कल पुलिस को सूचना मिली, जिसके बाद यह गिरफ्तारी हुई। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने भी दाहू यादव की अग्रिम जमानत याचिका को खारिज करते हुए ईडी के समक्ष समर्पण होने का आदेश दिया था। इसके बाद भी साहेबगंज पुलिस द्वारा यह गिरफ्तारी की गई है, जिसमें मुफस्सिल थाना प्रभारी अनुपम प्रकाश, नगर थाना से एसआई जगन्नाथ पान, जिरवाबाड़ी ओपी प्रभारी चिरंजीत प्रसाद के अलावा भारी संख्या में पुलिस बल शामिल रहे। पूर्व में ईडी कोर्ट के आदेश पर दाहू यादव की कुर्की जब्ती भी पुलिस द्वारा की गई थी। इसके बावजूद भी दाहू यादव और सुनील यादव फरार चल रहे थे। संभवतः सुनील यादव को जिला पुलिस प्रशासन ईडी को सौंप सकती है। बंदोबस्त कार्यालयों में मुंसरीम के रिक्त पदों पर होगी नियुक्ति। राज्य के सभी बंदोबस्त कार्यालय में मुंसरीम की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग अंतर्गत भू अभिलेख एवं परिमाप निर्देशालय ने झारखंड राज्य के बंदोबस्त कार्यालय के अधीन मुंसरीम सेवा संवर्ग संशोधित नियुक्ति नियमावली 2023 को अधिसूचित कर दिया गया है। इस नियमावली में झारखंड से मैट्रिक इंटर पास करने की बाध्यता को समाप्त कर दिया गया है। अब विभाग मुंसरिम पद पर नियुक्ति के लिए रिक्त पदों की अधियाचना झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को भेजेगा। कर्मचारी चयन आयोग इसी आलोक में नियुक्ति परीक्षा लेगा। आयोग से अनुशंसित अभ्यर्थियों को विभिन्न रिक्त पदों पर नियुक्ति की जाएगी। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल news jharkhand पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।